धीरे सरकारी बंदिशे हटाई जा रही हैं, कटीले तार भी धीरे धीरे सिमट कर कोनों तका रहे हैं ये कश्मीर की एक ऐसी सुबह है जो धारा 370 को हटाई जाने के बाद नॉर्मलिंसी की तरफ यानि नॉर्मल स्टेट की तरफ बढ़ती हुई दिखती है जब से सरकार ने कल इस बात का एलान किया कि रिस्टिक्शन सब धीरे धीरे हटाई जा रही हैं सरकारी दफतर कल खूलने की बात हुई तो ये आज सुबह आपको श्री नगर की सड़कों का नजारा दिखाई दिएगा जो नॉर्मल दिन की तरह है सुबह के नो बजे हैं लोग दफतरों में आ जाने की कोशिश कर रहे हैं अपने अपने दफतर पहुँच रहे हैं िए चलने लगा है लोग आ रहे हैं और सरकारी बंदीषी जो हटानी की बाची ती उसमें फोन लाइण फोन लाइने की चुरू कीए जाने को शुरू किया है इसकी अभी अधिकारी कोई पुस्टी नहीं की लेकिन ट्राफिक आपको सड़कों पर चलता दिख रहा है कि किस तरह से लोग नॉर्मली अब निकलने लगे हैं थोड़ी देर बाद बाजार का भी हाल पता चलेगा लेकिन जो सरकारी करमचारी हैं वो तमाम अपनी डूटी पर लोट रहे हैं और आम आदमी सड़कों पर फ्रिली घूम रहा है क्योंकि सुमवार तक तमाम कम्मिकेशन नेटवर्क जो टेलिफोन लाईने या कुस हिस्सों में जो मोबाइल फोन है उनकी भी शुरुआत कर दी जाएगी यानि उनसे भी जो बंदिशे वो हटाली जाएंगी इसके अलावा बाकी तमाम जो रिस्टिक्शन थी उनको इलाका वार हटाया जाएगा लोगों के कम्मिकेशन आज आपको सड़क पर दिखेगा कि सड़क पर बहुत ही कम जगए ऐसा लगा कि जहां सिक्यूरिटी उस तरह से लगाई गई ती जैसे मौसम की तरफ इशारा किया हवा में हलकी ठंडक है ये पूरा इलाका आपको चलता हुआ दिख रहा है ये इस पूरा का पूरा इलाका यहां से ओल टाउन और लाल चोक की तरफ बढ़ता है इधर बटमालू की तरफ तो ये आपको सड़क का जो नॉर्मल ट्राफिक है वो आपको दिखाई दे रहा है लोग अपनी अपनी ड्यूटी पर जा रहे हैं जो भी सरकारी करमचारी हैं वो धीरे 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 वापस लौटने लगे हैं और अपने अपनी ऑफिस में जाकर अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर रहे हैं तो ये एक शनिवार की सुभ है हम कश्मीर की इस सक्रेटरीट के आसपास हैं जहां तमाम करमचारी अब धीरे धीरे अपनी शिफ्ट में ड्यूटी करने की और बढ़ रहे हैं वीडियो जनलिस अतुल के साथ धिरेंदर पुंडीर न्यूजनेशन श्रीनगर